जिनके बच्चों की साधी देर से होती है, पांच हल्दी की गाठ देकर, सेवन टाइम्स क्लॉक वाइज उसके उपर उतार कर, पहले उससे कहीं परिक्रमा लगाओ, अब सुनो एक और उपाए, जे बहुत जरूरी है, आज कल बालग बत्तिस बत्तिस साल के हरें, ब्याना है महाराज, चौन्तिस के है गए ब्याना है रहे, च्छालीस के है गए, अब ब्याकाई कर रहे हो, अब तो रिंदे हो, सन्याद दिबा दे हो, फिर भी ब्याकी जिनने चिंता है, और आज कल ऐसे भी हमारी समाज में बहुत प्रोब्लम हो रही है, ब्यवाकी, मैं तो अगर मे से आप पूछो, तो मेरी एडवाज है, बीस के बाद बच्चों का विवाक कर देना चाहिए, तुरंट बाद में पढ़ाते रहो, जितना पढ़ाना है, कोई टेंसर नहीं, लेकिन जल्दी विवाक करना ही, हम सब के लिए, बच्चों के लिए, समाज के लिए, चरित्र के के लिए, और आने वाले बंस के लिए, बेस्ट, देर से साधी करने पर, संतान की उत्पत्ती में, प्रॉबलम आती है, अब सुनो उपाए, जिनके बच्चों की साधी देर से होती है, उन लोगों को ये उपाए, अवश्य करना चाहिए, वो भी होल का देन के दिन, क्या उपाए है, जिन बच्चों की साधी नहीं हो रही, उन बच्चों के हाथ में, पांच हल्दी की गाठें दें, पांच हल्दी की गाठें दें, और पांच, कई लोग तो बूडे-बूडे देख रहे हैं, तो मैं भी करवान होगा, पड़े ध्यान से सुनने हैं, बताओ, भाई, जिसकी साधी अगर हो गई है, अगर उसने कल्ली आना ही हो पाए, तो सिकायत मत करने आना, तुम्हें दुबारा देखने बाले आ जाएंगे लोग, कई पर हमाई उपर माते मन देऊगा चूँ, ना, तब नहीं बनेगी बात, गुएल जी, तुम्हें चकरना है, सेंटालीश में कल्ली मन आई है, कौँ तुम पिर और, पिर कहो कि आथ तुम्हें फस्टेन बरसरी है, तो ऐसा कुछ नहीं करना है, सभी ध्यान से सुने, जिनकी साधी में बिलम हो रहा है, उनको ऐसा करना है, उन बच्चों के हाथ में पांच हल्दी की गाठ दे कर, सेवन टाइम्स क्लॉक वाइज उसके उपर उतार कर, उसी के हाथ से, जलती वोई होलका दहिन में, पहले उससे कहीं परिक्रमा लगाओ, और फिर बिलम्ब से विवा हो रहा है, ऐसी प्रार्थना करो, अब प्रभू देनी चाहिए, और ऐसी प्रार्थना करने पर, आप सब के घर की तमाम समस्याओं का समाधान हो, ऐसी में प्रिया कांजू सरकार से प्रार्थना करता है, लेकिन यह सब करना होली से पहले हुली का दहन से पहले सबको ज़्यादा ज़्यादा यह वीडियो आप लोगों को भ बलो रादे रादे